नमस्ते दोस्तों, E R S study point channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए सामान्य विज्ञान के 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह लेकर आए हैं, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। अगर आप पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। इसके साथ ही हमारा Fb group तथा Telegram channel का भी लिंक दिया हुआ है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो लास्ट तक देखें। चलिए अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन वायु प्रदूषक नहीं है? निम्नलिखित में CO2 वायु प्रदूषक नहीं है। इसका आंसर होगा सी, CO2। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई। प्रथम जीव की उत्पत्ति जल में हुई। इसका आंसर होगा सी, जल में। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकोटीन पाया जाता है। निकोटीन तंबाकू के पत्ती में पाया जाता है। इसका आंसर होगा बी, तंबाकू के पत्ती में। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार मिला। डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार ब्रिग्स एवं किंग को मिला। इसका आंसर होगा डी, ब्रिग्स एवं किंग को। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम किसने तैयार किया? चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम डॉक्टर जेनर ने तैयार किया। इसका आंसर होगा बी, डॉक्टर जेनर। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन दूध को दही बनाता है? दूध को दही लैक्टोबैसिलस बनाता है। इसका आंसर होगा लैक्टोबैसिलस बी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रडार का आविष्कारक कौन था? रडार का आविष्कारक रॉबर्ट वाटसन था। इसका आंसर होगा ए, रॉबर्ट वाटसन। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से रक्त दाब का मापक यंत्र कौन सा है? रक्त दाब का मापक यंत्र स्फिग्मोमैनोमीटर है। इसका आंसर होगा सी, स्फिग्मोमैनोमीटर। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा बीच में हो। इसका आंसर होगा ए, चंद्रमा बीच में हो। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है, इसका कारण क्या है? तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है क्लोरीन के कारण। इसका आंसर होगा बी, क्लोरीन के कारण। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? शक्कर के किण्वन से इथाइल अल्कोहल बनता है। इसका आंसर होगा ए, इथाइल अल्कोहल। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूं की खेती के लिए कौन से उर्वरक का उपयोग करते हैं? गेहूं की खेती के लिए नाइट्रोजन नामक उर्वरक का उपयोग करते हैं। इसका आंसर होगा ए, नाइट्रोजन। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है? आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार टीन और शीशे की एक मिश्र धातु होती है। इसका आंसर होगा डी, टीन और शीशे की एक मिश्र धातु। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग की बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, वह धातु कौन है? वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग की बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, वह धातु है तांबा। इसका आंसर होगा ए, तांबा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में कौन सी नोबेल गैस नहीं होती? वायु में रेडॉन नामक नोबेल गैस नहीं होती। इसका आंसर होगा डी, रेडॉन। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क बर्फ क्या होता है? शुष्क बर्फ ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है। इसका आंसर होगा बी, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है?
निम्नलिखित में से इंसुलिन एक हार्मोन है। इसका आंसर होगा सी, इंसुलिन। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरोफिल में कौन सी धातु आयन पाया जाता है? क्लोरोफिल में मैग्नीशियम मैग्नीशियम नामक धातु आयन पाया जाता है। इसका आंसर होगा बी, मैग्नीशियम। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? टेलीस्कोप की खोज गैलीलियो ने की थी। इसका आंसर होगा डी, गैलीलियो। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? निम्नलिखित में से बीटा किरण में ऋणात्मक आवेश होता है। इसका आंसर होगा सी, बीटा किरण। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल का गुणनफल है। बल का गुणनफल द्रव्यमान और त्वरण का। इसका आंसर होगा बी, बल का गुणनफल द्रव्यमान और त्वरण का है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है। एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य एक हजार मीटर है। इसका आंसर होगा सी, एक हजार मीटर। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कशेरुक रज्जु में से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? कशेरुक रज्जु में से इकतीस जोड़ी तंत्रिका निकलती है। इसका आंसर होगा सी, इकतीस। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे शुष्क बर्फ कहते हैं? ठोस कार्बन मोनोऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहते हैं। इसका आंसर होगा डी, ठोस कार्बन मोनोऑक्साइड। याद रखिएगा दोस्तों, ठोस कार्बन मोनोऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा निम्न में से किससे प्राप्त होती है? सौर ऊर्जा सूर्य से प्राप्त होती है। इसका आंसर होगा सी, सूर्य। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे सख्त कौन है? सबसे सख्त हीरा है। इसका आंसर होगा ए, हीरा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस कपूर से वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ठोस कपूर से वाष्प बनाने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। इसका आंसर का डी, ऊर्ध्वपातन। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में निम्न पदार्थों में से कौन सा पदार्थ खाने के लिए वस्तुओं के परीक्षण परिरक्षण में प्रयोग होता है? निम्न पदार्थों में से सोडियम बेंजोएट पदार्थ खाने के लिए वस्तुओं के परिरक्षण में प्रयोग होता है। इसका आंसर होगा सी, सोडियम बेंजोएट। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस कौन सी है? डॉक्टर द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस नाइट्रस ऑक्साइड है। इसका आंसर होगा सी, नाइट्रस ऑक्साइड। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न रेशों में से कौन पौधे के तने का उत्पाद नहीं है? कपास पौधे के तने का उत्पाद नहीं है। इसका आंसर होगा ए, कपास। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, सन, पटसन तथा जूट के तनों की रेटिंग से रेशा प्राप्त किया जाता है, जबकि कपास को फलों से फलों में स्थित बीज के बीजावरण से लगी रेशों से प्राप्त करते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कोशिकाओं का रंग लाल क्यों होता है? लाल रक्त कोशिकाओं का रंग लाल हीमोग्लोबिन के कारण होता है। इसका आंसर होगा डी, हीमोग्लोबिन के कारण। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, लाल रक्त कणिकाओं को एरिथ्रो एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं, जो कि सिर्फ कशेरुकियों के रुधिर में होते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें लिंग गुणसूत्र नहीं होता? छिपकली में लिंग गुणसूत्र नहीं होता। इसका आंसर का बी, छिपकली। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, छिपकली की अनेक प्रजातियों सहित अनेक सरीसृपों में लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं। इनमें लिंग निर्धारण पर्यावरणीय ताप से होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइनो साइनोकोबालामिन क्या है? साइनोकोबालामिन विटामिन बी ट्वेल्व है। इसका आंसर होगा सी, विटामिन बी ट्वेल्व। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, यह एक जल में घुलनशील विटामिन है। इसकी कमी से शरीर में रुधिर क्षीणता तथा तंत्रिका तंत्र की कार्य की गड़बड़ हो जाती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ द्वारा होता है? मलेरिया नामक रोग प्रोटोजोआ प्रोटोजोआ द्वारा होता है। इसका आंसर होगा ए, मलेरिया। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, प्रोटोजोआ के कारण होने वाले रोग पायरिया, कालाजार, पेचिश तथा सोने की बीमारी है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव वृक्क अश्मरी में पाया जाने वाला रासायनिक यौगिक कौन सा है? मानव वृक्क अश्मरी में पाया जाने वाला रासायनिक यौगिक कैल्शियम ऑक्सालेट है। इसका आंसर होगा डी, कैल्शियम ऑक्सालेट। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, वृक्क की पेल्विस में खनिज लवण में क्रिस्टल एक पिंड के रूप में एकत्र हो जाते हैं, जिससे मूत्र के रास्ते में रुकावट आती है। कैल्शियम ऑक्सालेट के कारण वृक्क में पथरी या अश्मरी बनती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जीव अपनी त्वचा से सांस लेता है? मेढक जीव अपनी त्वचा से सांस लेता है। इसका आंसर होगा बी, मेढक। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, मेढक उभयचर वर्ग का जंतु है जो पानी तथा जमीन दोनों जगह रह सकता है। यह शीत रक्त का प्राणी है जो वातावरण के अनुसार अपने शरीर का तापमान घट घटाते बढ़ाते रहते हैं। मेढक की त्वचा उच्च पारगम्य होती है, जिससे होकर CO2 तथा O2 गुजर सकती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरदर्शन प्रसारण में चित्र संदेशों का संचारण किसके द्वारा होता है? दूरदर्शन प्रसारण में चित्र संदेशों का संचारण आयाम माडुलन द्वारा होता है। इसका आंसर होगा सी, आयाम माडुलन द्वारा। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, दूरदर्शन प्रसारण में ध्वनि ध्वनि संचारण के लिए अब आवृत्ति माडुलन का प्रयोग किया जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी। इसका आंसर होगा डी, जेम्स चैडविक। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, रदरफोर्ड ने एक परमाणु में न्यूट्रॉन के अस्तित्व को प्रस्तावित किया था, किंतु न्यूट्रॉन की खोज सन 1932 में जेम्स चैडविक ने की थी। उन्होंने पता लगाया कि बेरिलियम तथा अन्य परमाणुओं पर यदि तीव्र गति वाले कण की बम वर्षा की जाए तब उसमें से विद्युत उदासीन कण निकलते हैं, जिन्हें न्यूट्रॉन कहते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन कौन सा है? भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन थोरियम है। इसका आंसर होगा ए, थोरियम। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, थोरियम का प्रमुख स्रोत मोनाजाइट है। थोरियम का प्रमुख स्रोत मोनाजाइट है। थोरियम केरल, झारखंड, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश तथा राजस्थान में पाया जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीलियम के नाभिक में क्या होता है? हीलियम के नाभिक में दो प्रोटॉन एवं दो न्यूट्रॉन होते हैं। इसका आंसर होगा सी, दो प्रोटॉन एवं दो न्यूट्रॉन। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं? हाइड्रोफाइट एक जलीय पौधे को कहते हैं। इसका आंसर होगा डी, एक जलीय पौधे को। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, बहुत अधिक जल वाले स्थान पर पाए जाने वाले पौधों को हाइड्रोफाइट कहते हैं। इनमें बड़े बड़े अंतराकोशीय स्थान होते हैं जिनमें वायु भरी होती है, जो कि पौधों के तैरने में सहायक होते हैं। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त समूह की खोज किसने की? रक्त समूह की खोज रॉबर्ट कोच ने की। इसका आंसर होगा सी, रॉबर्ट कोच ने। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? मानव शरीर के तिल्ली में लसिका कोशिकाएं बनती हैं। याद रखिएगा दोस्तों, मानव शरीर के तिल्ली अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं। इसका आंसर होगा ए, तिल्ली। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, लसिका कोशिकाएं एक प्रकार की श्वेत रक्त कणिकाएं हैं जिनका निर्माण लसिका ग्रंथि या तिल्ली, थाइमस ग्रंथि तथा अस्थि मज्जा द्वारा किया जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी एक पाचक एंजाइम नहीं है? मानव तंत्र में निम्नलिखित में से गैस्ट्रिन एक पाचक एंजाइम नहीं है। इसका आंसर होगा सी, गैस्ट्रिन। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, ट्रिप्सिन, टायलिन तथा पेप्सिन, ट्रिप्सिन, टायलिन तथा पेप्सिन पाचक एंजाइम है जिनका स्राव क्रमशः अग्न्याशय, लार ग्रंथि तथा आमाशय द्वारा किया जाता है, जबकि गैस्ट्रिन एक हार्मोन है जो कि आमाशय में जी कोशिकाओं तथा ग्रहणी द्वारा मुक्त होती है। यह आमाशय के द्वारा गैस्ट्रिक अम्ल के स्रावण को उद्दीपित करती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप रेशा तने से प्राप्त होता है? निम्नलिखित में से सनई पादप रेशा तने से प्राप्त होती है। इसका आंसर होगा डी, सनई। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, सनई एक प्रकार का पादप रेशा है जो उष्णकटिबंधीय एशियाई पौधे के तने से प्राप्त होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाती है? लैक्टोज के उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाती है। इसका आंसर होगा ए, लैक्टोज। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, लैक्टोज एक प्राकृतिक शर्करा है। यह एक कार्बोहाइड्रेट है जो दूध में पाया जाता है और इसकी हल्की मिठास का कारण है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, धब्बा रहित लोहा बनाने में लोहे के साथ प्रयोग होने वाली महत्वपूर्ण धातु कौन सी है? धब्बा रहित लोहा बनाने में लोहे के साथ प्रयोग होने वाली महत्वपूर्ण धातु धातु क्रोमियम है। इसका आंसर होगा ए, क्रोमियम। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिटकरी गंदे पानी को किस प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है? फिटकरी गंदे पानी को स्कंदन नामक प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है। इसका आंसर होगा डी, स्कंदन। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, फिटकरी को गंदे जल में मिलाने पर जल शोधन क्रमशः स्कंदन, ऊर्णन तथा अवसादन के द्वारा होता है। परिणामतः स्वच्छ जल प्राप्त होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय की गति सुनने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? हृदय की गति सुनने के लिए स्टेथोस्कोप नामक यंत्र का उपयोग किया जाता है। याद रखिएगा दोस्तों, हृदय की ध्वनि सुनने के लिए स्टेथोस्कोप नामक यंत्र का उपयोग किया जाता है। इसका आंसर है सी, स्टेथोस्कोप। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, स्फिग्नोमीटर से रक्तचाप या ब्लड प्रेशर मापते हैं तथा कैरोटोमीटर की सहायता से ब्लड की कैरोटोमीटर की सहायता से सोने की शुद्धता को मापते हैं और लक्स मीटर का उपयोग प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपीफाइट्स पौधे का अन्य पौधों पर निर्भरता का कारण क्या है? एपीफाइट्स पौधे का अन्य पौधों पर निर्भरता का कारण है यांत्रिक अवलंब। अब इसका आंसर का बी, यांत्रिक अवलंब। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, एपीफाइट्स वे पौधे हैं जो दूसरे जीवित पौधों पर उगे या लगे रहते हैं। ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं क्योंकि इनमें पर्णहरित पाया जाता है। ये सिर्फ पोषक पौधों पर यांत्रिक अवलंब के लिए निर्भर रहते हैं। थैंक यू दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें।